Hello guys, welcome back to my channel ThinkCode, and today's LeetCode contest channel second question is find the divisibility array of a string. तो इस क्वेश्चन में क्या करना है, बेसिकली तुम्हें प्रीफिक्स को बताना है कि वो एम से डिविजिबल है कि नहीं, ठीक है। और जो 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 प्रीफिक्स एम से डिविजिबल है उसको उसके लिए वन आंसर हो जाएगा, और जो जो नहीं है उसके लिए आंसर हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। तो जैसे नाइन है, नाइन थ्री से डिविजिबल है, येस, ठीक है। फिर नाइन नाइन थ्री से डिविजिबल है, येस। फिर नाइन नाइन एट थ्री से डिविजिबल है, नो। फिर nine nine eight two divisible है, नो, ठीक है। फिर nine nine two nine nine eight two four divisible है, नो, ठीक है। फिर वापस से फोर आया, वो डिविजिबल है। फिर वापस थ्री आया, वो डिविजिबल है। फिर फाइव आया, डिविजिबल नहीं है, और थ्री आया, डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा वर्ड दे रखा है और हमें बताना है कि कौन कौन से प्रीफिक्सेस डिविजिबल हैं, ठीक है। तो जो जो है उनके लिए वन और जो जो नहीं है उनके लिए ज़ीरो, ठीक है। तो पहली अप्रोच तो तुमको आई ही होगी दिमाग में कि मैं क्या करूँगा, मैं ये वर्ड में जाऊँगा और एक String ले लूँगा एस नाम की, उसमें मैं एक एक कैरेक्टर को अपेंड करता जाऊँगा और String टू इंटीजर कन्वर्ट करके उसको चेक करता जाऊंगा कि अगर ये जो है मेरा एस से डिविजिबल है कि नहीं, एम से डिविजिबल है कि नहीं, ठीक है। जैसे मैंने नाइन को लिया पहले, ठीक है, फिर एस क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, तो नाइन क्या डिविजिबल है हमारा एम से, हाँ, तो इसका आंसर हो जाएगा येस। फिर हम क्या करेंगे, इस एस में इस नाइन को जोड़ेंगे, फिर चेक करेंगे कि एम से डिविजिबल है, मतलब इन टू, समझ रहे हो ना, अपेंड करके एस में अपेंड कर दिया, फिर String टू इंटीजर कर दिया, ठीक है, ठीक है। तो बट उस अप्रोच में क्या होगा, S T O I fail कर जाएगा, क्योंकि हमारा ये जो है इसकी लेंथ टेन की पावर फाइव है, तो ये बहुत बड़ा String, बहुत बड़ी लेंथ की String बन सकती है, ठीक है। ये टेन की पावर फाइव लेंथ है, तो ये इंटीजर ओवरफ्लो कर जाएगा, ठीक है, बहुत बड़ी हो सकती है। तो तो हम क्या करेंगे, दूसरी अप्रोच लगाएंगे इसमें। तो दूसरी अप्रोच क्या है, देखो हमारे पास ये नंबर दे रखा है हमको, आ, इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे ये कॉपी कर लिया, ठीक है। अब देखना मस्त चीज़ है इसमें बहुत, एम थ्री दे रखा है और ये वर्ड दे रखा है ना, तो हम इसमें लगाएंगे जो हम बचपन में डिवीज़न करते थे। डिवीज़न कैसे करते थे बचपन में हम, ठीक है, हम इसको ऐसे ऐसे ये पूरा लिख दिया जैसे, तो हम थ्री से इसको डिवाइड मारना है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको लेते हैं थ्री थ्री जा नाइन, ये ज़ीरो, ठीक है, ठीक है। तो अभी पहला पहला जो डिजिट था, ठीक है, उससे हम डिवाइड मार के देखते हैं, तो जो रिमाइंडर आता है वो यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो हमने क्या करा, ये पहली डिजिट आई, ये डिजिट ये अभी आई नाइन, तो नाइन को हमने थ्री से डिवाइड मार के देखा तो हो गया ज़ीरो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे अब इस डिजिट नहीं, इसको क्या कहते हैं, नहीं डिजिट तो ये डिजिट ही थी, ठीक है। तो इस इसको रिमाइंडर कह देते हैं हम, ठीक है, रिमाइंडर, रिमाइंडर। तो अब रिमाइंडर में हम क्या करेंगे, ये रिमाइंडर है इंटू टेन करेंगे, ठीक है, प्लस कर देंगे नेक्स्ट डिजिट, नेक्स्ट डिजिट। तो ये क्या हो जाएगा, ये तो हो गया ज़ीरो क्योंकि अभी रिमाइंडर ज़ीरो है और नेक्स्ट डिजिट है नाइन, ठीक है, तो नाइन आ जाएगा इधर। अब हम ये हमारी न्यू डिजिट बन जाएगी, ठीक है, ये हमारा डिजिट बन गया। अब अब हम इसको डिवाइड मार के देखते हैं थ्री से, क्या ये डिविजिबल है? हाँ है। तो इस पहले वाले का तो आंसर क्या हो गया था, ज़ीरो हो गया था, ओ सॉरी वन हो गया था, ठीक है। यहाँ पे मैं आंसर भी लिखता जा रहा हूँ, ये आंसर है मेरा, ये आंसर वेक्टर, ठीक है। और अभी भी मेरा ये क्या है, डिविजिबल है, तो इसका भी आंसर हो गया वन, ठीक है। यहाँ पे हमने इसको भी डिवाइड मार दिया, यहाँ पे रिमाइंडर आ गया, इसका भी ज़ीरो, तो ये आ गया रिमाइंडर ज़ीरो। अब हम क्या करेंगे, रिमाइंडर ज़ीरो को इंटू टेन करेंगे प्लस न्यू डिजिट, यहाँ से उतार देते हैं ना हम, एट को उतार देते हैं, ठीक है। अब एट को उतारेंगे तो ये कितना बन जाएगा, एट, ठीक है, एट बन गया। तो हमारी न्यू डिजिट क्या बन गई, एट। अब हम एट को डिवाइड मारेंगे थ्री से, ठीक है, तो यहाँ पे तो थ्री आ गया था और यहाँ पे आ जाएगा थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, तो दो रिमाइंडर आ गया है ना, यहाँ पे आ गया दो रिमाइंडर। तो इसको मैं मिटा देता हूँ, यहाँ पे आ गया दो रिमाइंडर। और अब मेरा नया डिजिट क्या बन जाएगा, इसका आंसर क्या हो गया, इसका आंसर हो गया ज़ीरो, क्योंकि ये डिविजिबल नहीं है, नाइन नाइन एट डिविजिबल नहीं हुआ ना, क्योंकि दो रिमाइंडर आ गया, तो इसका आंसर हो गया ज़ीरो। और अब हम नई डिजिट कैसे बनाएंगे, रिमाइंडर लेंगे इंटू टेन करेंगे plus next digit which is two, ठीक है। तो रिमाइंडर अभी था ये, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी टू, तो ये हो गया ट्वेंटी टू। अब हम इस ट्वेंटी टू को लेंगे ट्वेंटी टू को लेंगे, ये हमारी न्यू डिजिट हो गई, इसको हम डिवाइड मारेंगे थ्री से, क्या डिविजिबल है? नहीं है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? ज़ीरो। और रिमाइंडर कितना है? वन, तो रिमाइंडर कितना हो गया? वन हो गया, ठीक है। फिर हम वन को लेंगे, इंटू टेन करेंगे, plus next digit which is four, ठीक है, तो ये हो जाएगा फोर्टीन। फिर हम इसको डिवाइड मारेंगे थ्री से, रिमाइंडर आएगा टू, ऐसे करते जाएंगे, ठीक है, समझ गए। तो अब इसके कोड पे आ जाते हैं, सिंपल सा है। हमने क्या करा, हमने ये करंट डिजिट है हमारी ना, यहाँ पे लिख लिख करता जाता हूँ, ठीक है, नाइन नाइन एट क्या था, nine nine eight two four two four double four three five three, ठीक है। तो अभी हमारे प्रीवियस रिमाइंडर क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। तो हमने इसमें नई डिजिट को ऐड करा इंटू टेन करके, ठीक है, तो ये आ गया नाइन, नाइन आ गया। तो नाइन अगर ये ये करंट डिजिट हो गई हमारी, ठीक है। तो अगर ये आ, ये ये sorry new dividend, new dividend हो गया हमारा नाइन इंटू टेन करके प्रीवियस वाले को प्लस करंट डिजिट कर दी, ये हमारी करंट डिजिट वो न्यू डिजिट है, ठीक है, न्यू डिजिट। तो अभी न्यू डिजिट कितनी है, नाइन है, तो हम इसमें नाइन ऐड कर देंगे इंटू टेन करके। क्या ये डिविजिबल है थ्री से? हाँ, तो इसका आंसर हो जाएगा वन, ठीक है। फिर हम इसको बना देंगे क्या, ये हो जाएगा हमारा रिमाइंडर जो होगा इसका वो हो जाएगी हमारी प्रीवियस रिमाइंडर, ठीक है। तो अभी हो गया ज़ीरो वो। फिर हम क्या करेंगे, zero into ten plus current digit, current digit है नाइन, ठीक है। फिर इसका भी आंसर क्या हो गया, वन हो गया। फिर आया एट, तो तो ये ये कहता है ज़ीरो है, तो zero into ten plus eight, अब जो रिमाइंडर आएगा वो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो दो इन टू इंटू दस plus current digit which is two, ठीक है। ऐसे करते जाएंगे और आंसर रिटर्न कर देंगे। तो इसमें हम क्या कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं हमारा बेसिक मैथमेटिक्स का, ठीक है। So that's it for this question, hope you like it, please subscribe to the channel. I hope समझ में आ गया होगा, इजी क्वेश्चन है, नहीं समझ में आया तो कमेंट में पूछ सकते हो, कमेंट में पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you.